नमस्कार दोस्तों जैसी कृष्णा कैसे हैं आप सब उम्मिद करते हूं खुश होंगे सुखी होंगे संपन होंगे दोस्तों आज की जो वीडियो है वो उन लोगों के लिए है जो शत्रों को लेकर के बहुत बहुत ज्यादा परेशार हैं तो आज आपको जो उपाय बता रही हूं सत्रों से अपने आपको बचाने के लिए सत्रों की शक्ति को खत्म कर देने के लिए उनका जो अभिमान है जिस चीज के उपर वो कूद रहे हैं वो चीज उनसे हट जाएगी उनसे दूर हो जाएगी उनका जितना भी अभिमान है घम और ये उपाए बहुत ही कारगर है और ये जो मंत्र है ये जो अक्षर है ये अक्षर ही अपने आप में एक सिद्ध अक्षर है इसके लिए इसका यूज जब भी आप करें बहुत सोथ समझ करके करना तभी करना जब ये करने के सिवाए और कोई भी छुटकारा ना रहे गया ह अन्याथा मैं हमेशा आपको एक सजिस करती हूँ ये सजिसन देती हूँ कि लेट गो करें जितना आप किसी को माफ करेंगे उतना ही आप अंदर से बड़े बनते जाएंगे आपकी शक्ति का विस्तार होता जाएगा और कुदरत एक ने एक दिन आपके विरोधी को मजबूर क करेंगी कि वह आपके सामने अपने घुटने टेक दें लेकिन यदि आप इंतजार नहीं कर पा रहे हैं बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल पोजिशन है तो आप इस उपाय को कर सकते हैं उपाय बहुत ही साधारण है बहुत ही छोटा सा है वैसे जब भी इस अक्षर को इस शब या आपको टॉयलेट में बेट करके करनी है आप लेटिन जाएं या बात्रूम जाएं जब भी आप टॉयलेट में जाते हैं जब भी आप कमोड पर या लेटिन में बैठे हुए हैं उस समय आपको इस सब्द को कंटी न्यू बोलते रहना है मन ही मन आपको इस सब्द को बो चीजे उसका साथ छोड़ करके जाने लग जाती है. तो दोस्तों वो शब्द है हन. क्या है? हन. जैसर आपका सत्रू है, उसका जो भी नाम हो, जो भी नाम हो उसका, रमेश, महेश, सुरेश, दिनेश, जो भी उसका नाम हो, आप उसका नाम बोले और उसके बाद में continue हन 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 आपको continue यह अक्षर बोलते रहना है यह शब्द बोलते रहना है जितना ज्यादा आपका यह उचारण होता जाएगा आपके सत्रू की सारी सक्ति खत्म होने लग जाएगी चारों तरफ से वो परिशान होने लग जाता है कितनी बार आप सोचते हैं कि मैंने ये क्रिया की लेकिन मुझे इसका इफेक्ट दिखाई नहीं दे रहा है दोस्तो एक तो सामने वाला आपका सत्रू है यदि उसके उपर कोई भी इफेक्ट होगा तो वो आपका सत्रू होने की वज़े से कभी भी आपको ये शोर नहीं करने के लिए आएगा कि अब उस पर क्या बीत रही है यदि आप अपने कार्ये में कंटीन न्यू लगे रहे तो आप वो दिन भी देख लेंगे जो आप देखना चाहते हैं और दोस्तों यदि आपकी लाइफ में दरिद रता है किसी तरह का कोई कले है जिससे आप छुटना चाहते हैं तो आप उस चीज को बोल करके भी जैसे कि आप बोल सकते हैं गरीबी और आप अंदर ही अंदर, मन ही मन, हन, हन, हन शिप आप इस सब्द को बोलते रहें आपके घर से गरीबी और कलेबी आपकी लाइफ से बहुत दूर भागता हुआ दिखाई देगा इस अक्षर में इतनी शक्ती है दोस्तों कि जब भी आप जिस चीज को टारगेट करके मतलब जो भी चीज को आप अपनी लाइफ से हटाना चाहते हैं उस चीज को टारगेट करें पहला शब्द आप उस चीज का बोले और उसके बाद आप इस अच्छर को बोलते रहें आपके अंदर भी यदि कोई विकार है सत्रू सिर्फ बाहर ही नहीं होते दोस्तों सत्रू आपके अंदर भी होते हैं कभी आपको खुद को भी पता होता है कि ये जो आप कर रहे हैं वो गलत है उसके बावजूद भी आप बात में सोचते हैं ये गलत था लेकिन मेरे से हो गया तो आप ऐसी क्रियाओं से बचने के लिए जो आपके आंतरिक सत्रू हैं उन्हें दूर करने के लिए भी आप इस क्रिया का उपयोग कर सकते हैं इस क्रिया का उपयोग यदि आप अपने अंदर के सत्रू को दूर करने के लिए करेंगे तो